Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो आज हम करेंगे संस्कृत के जो सर्वश्रेष्ठ कवि है कालिदास, उनका जीवन परिचय, जो कि अक्सर एग्ज़ाम में पूछा भी जाता है। तो मैं आज आपको इसको बताऊँगी कि कैसे आप इसको इजी तरीके से लिखकर एग्ज़ाम में अच्छे मार्क्स ला सकते हैं। तो इसके लिए आपको दो तीन हेडिंग डालनी है, जैसे कि जीवन परिचय हो गया, रचनाएँ आदि हो गया, इनके रस वगैरह, इसकी मेन मेन हेडिंग डालनी है। तो पहला है कि जीवन परिचय। कालिदास संस्कृत के साहित्य के सर्वश्रेष्ठ कवि माने जाते हैं और विद्वानों का अनुमान है कि इनका जन्म प्रथम शताब्दी ईस्वी में हुआ था और इनका जन्म कहाँ हुआ था? उज्जैनी में। इनकी जो पत्नी थी उनका नाम विद्योत्तमा था और ऐसा कहा जाता है कि विद्योत्तमा ने प्रतिज्ञा ली थी कि जो उसे शास्त्रार्थ में हरा देगा वो उसी से ही विवाह करेगी। तो कालिदास जो थे उन्होंने विद्योत्तमा को शास्त्रार्थ में हरा दिया था और इसी कारण विद्योत्तमा को कालिदास के साथ विवाह करना पड़ा था। कालिदास को बचपन से ही बहुत मूर्ख माना गया है कि वे बहुत मूर्ख थे, परंतु इसके बावजूद भी उन्होंने संस्कृत में सर्वश्रेष्ठ स्थान प्राप्त किया है। और अगर इनकी रचनाओं की बात की जाए तो इनकी जो कुल रचनाएँ हैं वो तीन कुल रचनाएँ इनकी सात है, जिसमें कि तीन उनके नाटक है, दो महाकाव्य और दो खंड काव्य है। ये सात रचनाएँ हैं अभिज्ञान शाकुंतलम, विक्रमोर्वशीयम और मालविका अग्निमित्रम। और जो दो महाकाव्य है वो है रघुवंशम और कुमार संभव। और उसके बाद आते हैं दो खंड काव्य, वो है मेघदूत और ऋतु संहार। तो इनमें से जो नाटक है वो है अभिज्ञान शाकुंतलम, विक्रमोर्वशीयम और मालविका अग्निमित्रम। ये है तीन नाटक। इसके बाद आते हैं दो महाकाव्य है रघुवंशम और कुमार संभव। और दो जो खंड काव्य है वो है मेघदूत और ऋतु संहार। तो चलिए इनको विस्तार से पढ़ते हैं। सबसे पहले है अभिज्ञान शाकुंतलम। ये सात अंकों का एक नाटक है। ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी पूछे जाते हैं कि इनकी जो रचनाएँ हैं, जैसे कि अभिज्ञान शाकुंतलम, तो इसमें कितने नाटक है।
या विक्रमोर्वशीयम में कितने नाटक, कितने अंकों का ये नाटक है। तो अभिज्ञान शाकुंतलम है। इसमें पाँच, ये सात अंकों का एक नाटक है, जो कि महाकवि कालिदास की सबसे प्रसिद्ध नाटक है। और इसका अनुवाद सभी भाषाओं में हो चुका है। इसमें जो मुख्यतः दिया गया है वो राजा दुष्यंत और शकुंतला के, उनके जो विवाह में विरह का वर्णन तथा जब वो उसके बाद फिर से मिले थे उसका सुंदर वर्णन किया गया है। फिर जो सेकंड नाटक है उनका, इनका वो है विक्रमोर्वशीयम। ये पाँच अंकों का एक नाटक है, जिसमें राजा पुरुषवा और उर्वशी का जब प्रेम हुआ था और फिर प्रेम होने के बाद उनका विवाह हुआ था, उसका सुंदर वर्णन किया गया है। थर्ड है मालविका अग्निमित्रम। तो ये महाकवि कालिदास की प्रथम रचना प्रथम रचना यानी प्रथम नाट्यकृति है, प्रथम नाटक है। इसमें भी पाँच अंक है और इसमें शुंग वंश के जो राजा थे अग्निमित्र और उनकी पत्नी जो मालविका थी, उनके जो स्नेह और विवाह का वर्णन किया गया है। और ये जो नाटक है इसमें श्रृंगार रस प्रधान है और इसमें जो कवि का मुख्य उद्देश्य है वो है राजाओं की जो अधिक पत्नियाँ होती थी तो उसे उनके बीच जो ईर्ष्या होती थी उसको मतलब कि उसको उजागर करना ही इसमें कवि का प्रमुख उद्देश्य है। उसी उद्देश्य से <clears throat> यह नाटक लिखा गया है। उसके बाद आता है रघुवंशम। रघुवंशम जो है वह महाकवि कालिदास का महाकाव्य है। इसमें सूर्यवंश के राजा दिलीप का वर्णन किया गया है और इसी महाकाव्य के आधार पर महाकवि Kalidaas ji की को रघुकार और दीपशिखा की उपाधि भी दी गई है। ये भी कॉम्पिटिटिव exams में आ जाता है कि उन्हें कौन सी उपाधि दी गई है, वो है रघुकार और दीपशिखा। नेक्स्ट जो इनकी रचना है वो है कुमार संभव। कुमार संभवम जो है वो कालिदास का प्रथम महाकाव्य है। इसमें कुल सतारह सर्ग है और <clears throat> इसमें कालिदास ने शिव और पार्वती के पुत्र कार्तिक के जन्म जन्म जब हुआ था तो उसकी कहानी का विस्तृत वर्णन किया गया है।
फिर आता है नेक्स्ट मेघदूतम। मेघदूत और ऋतुसंहार कालिदास के दो खंड काव्य है। इस काव्य को गीति काव्य के नाम से भी जाना जाता है। ये आपको शॉर्ट क्वेश्चन में भी आ सकता है कि कालिदास की कौन सी रचना है जिसे गीति काव्य के नाम से जाना जाता है। तो इसमें एक यक्ष की कथा है, जिसे कुबेर अलकापुरी से निकाल दिया जाता है और निकालने के बाद यक्ष रामगिरी पर्वत पर निवास करते हैं। वर्षा ऋतु में उन्हें उन्हें प्रेम, उन्हें अपनी प्रेमिका की याद आने लगती है। फिर उनका जो वापस अलकापुरी लौटना भी असंभव था। इसीलिए यक्ष ने मेघ के माध्यम से अपना संदेश अपने प्रेमिका तक पहुँचाने के लिए मेघदूत का, की रचना की है। मतलब कि इनकी जो मेघदूत को, की रचना करने का मुख्य उद्देश्य है वो उनकी अपनी प्रेमिका तक अपना संदेश पहुँचाने के लिए ही की गई है। इस काव्य में मेघदूत को बनाने के कारण ही इनका नाम मेघदूत पड़ा था। फिर आता है दूसरा खंड काव्य, वो है ऋतु संहार। ऋतु संहार कालिदास की प्रथम काव्य रचना है। इनके काव्यों की जो भाषा है वो बहुत ही सरल है और इसमें जो सर्ग है वो छह सर्ग उपलब्ध है। प्रत्येक सर्ग में हर हर एक हर एक ऋतु का वर्णन किया गया है। जैसे कि ऋतु छह होती है तो हर एक सर्ग में एक ऋतु का वर्णन किया गया है। इसी प्रकार छह के सर्गों में छह ऋतुओं का वर्णन किया गया है। काव्य जो है इसका आरंभ ग्रीष्म ऋतु से होता है और इसका जो अंत है वो वसंत ऋतु से होता है। और आप जो कालिदास का जैसे जीवन परिचय लिख लेंगे तो उसके बाद आप एक ऐसा स्ट्रक्चर टाइप बना सकते हैं जिसमें कि आपको लिखना है, पहले एक बॉक्स बनाना है, उसमें लिखना है कालिदास। फिर उनको दे, देखना है कि किस चीज़ की उपाधि दी गई है। जैसे कि इधर दी गई है उपाधि, उन्हें दीपशिखा की उपाधि दी गई है। और फिर है कि उनका जो जन्म हुआ था वो कब हुआ था, प्रथम शताब्दी ईस्वी पूर्व में हुआ था। और उनका जन्म स्थान उज्जैन यानी उज्जैनी में हुआ था। फिर आप नीचे को एक लाइन लगाकर लिख सकते हैं कि उनके कुल कितनी रचनाएँ हैं, तो उनकी कुल सात रचनाएँ हैं।
पहले दो खंड काव्य आते हैं, ऋतु संहार और मेघदूत। ऋतु संहार में छह सर्ग है और जो ऋतु संहार में छह सर्ग है और मेघदूत में दो सर्ग है। फिर आता है महाकाव्य कि उनके महाकाव्य कौन कौन से, वो है कुमार संभवम और रघुवंशम। तो कुमार संभव में है सतारह सर्ग और रघु, रघुवंशम में है उन्नीस सर्ग। फिर उसके ना, उनके नाटकों की बात की जाती है तो उनके कुल नाटक है तीन, जिसमें पहला है अभिज्ञान शकुंतलम, जिसमें सात अंक है, और विक्रमोर्वशीयम जिसमें कि पाँच अंक है, और फिर है मालविका अग्निमित्रम जिसमें कि पाँच अंक है। तो ये था महाकवि कालिदास का जो जीवन परिचय। आप इस तरीके से इसको लिख सकते हैं ताकि आपको जो है एग्ज़ाम में पूरे मार्क्स मिल सके अगर आपको ये सात नंबर का आता है। अगर आपको ये शॉर्ट क्वेश्चन में आता है तो आप स्ट्रक्चर ना बनाकर इसे सिर्फ इनकी पहले जीवन परिचय में बताकर, परिचय बताकर और फिर इनकी रचनाओं के बारे में लिख सकते हैं। और आप इसको जैसे अच्छे तरीके से लिखने के लिए कि आपको अच्छे मार्क्स मिल जाए तो आप इसमें ब्लू और ब्लैक पेन, दो पेन का जो है यूज़ कर सकते हैं। ब्लैक पेन से आपको हेडिंग लिखनी है, जैसे कि ऊपर जीवन परिचय हो गया, फिर महाकवि कालिदास का नाम और फिर जैसे कि जीवन परिचय, रचनाएँ। जैसे कि आपने कहीं बीच में रचनाएँ लिखी है तो आप इनको ब्लैक पेन से लिखे ताकि जो एग्जामिनर है उनको पता चले कि अच्छा लिखा है और दूर से ही देखने में अच्छा लगे और आपको फुल मार्क्स मिल सके। तो ये था महाकवि कालिदास का जीवन परिचय। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो या यूज़फुल लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें।